hai hello guys कैसे हैं आप सब, मैं आशा करती है, आप सलो बहुत अच्छे होंगे friends, आजके लिशा की लेडी में देखते हैं कि आपके person ने जो आपको इतना hurt किया है अगर आपके person ने intentionally जान पूछ के आपको बहुत जादा hurt किया है तो उनको क्या करमा मिलेगा अपने इस deed का ग्रूप बारे में पूछ रहा है उस परसन को क्या कर्मा मिलेगा ग्रूप बारे में पूछ रहा है उस परसन को क्या कर्मा मिलेगा ग्रूप बारे में पूछ रहा है उनको क्या कर्मा मिलेगा ग्रूप बारे में पूछ रहा है उनको क्या कर्मा मिलेगा ग्रूप बारे में मिलेगा गुरुप 3 को हर्ट करने के लिए एंजिल्स, प्रीज काईड़ियो, तो यह है तीन आप्शिन्स, तो आप अपने आप्शिन्स सेलेक्ट करिए, गुरुप 1, गुरुप 2 और गुरुप 3 हेलो गाईज, अगर आपने गुरुप 1 सेलेक्ट किया है, तो देखते हैं, यह जो परसन है, इनको क्या कर्मा मिलेगा आपको हर्ट करने का, तैन ओफ वैंड्स का काड़ा है, और किंग ओफ सोर, अल्रेड़े इस परसन को कर्मा मिल रहा है, यह परसन बहुत ज़्यादा स्ट बहुत ज़्यादा स्ट्रेस्ट हैं, बहुत ज़्यादा ओवर्थिंकिंग करते रहते हैं, इनको बहुत सारी रिस्पॉंसिबिलिटी एक साथ आ गई है, तो यहाँ पर सैजिटेरियस के एनरजी है, सैटन इन सैजिटेरियस, इसका मतलब है कि सैटन जो है, सैटन इसभर स्ट्रेस्ट में भी है, और साथ में यह पर्सन पर ऐसे हैं, जो बहुत स्ट्रॉंग माइंड वाले परसन है, त्ट्रेस्ट जरूर आ रहे हैं, पर ही इनको हैंडल अच्छी तरीके से कर रहे हैं, अपने लौजिकल दिमार को ज़्यादा यूस करके, यह पर्सन इस वक्त बर्डन मिल रहा है जो बहुत जादा प्रॉब्लेम्स आ रही है वो इसलिए आ रही है क्योंकि इन्होंने आपको हर्ट किया था ठीक है तो ग्रुप वन यह अपक्रेडिंग थी अब ग्रुप टू देखते हैं आपके पर्सन को क्या कर्मा मिलेगा आपको हर्ट करने का यहां पर है फोर ओफ कप्स और यहां पर है टू अफ पेंटिकल्स आपके पर्सन इस वक्त जो है बहुत जादा इमोशनल अपडाउन से गुजरने हैं ठीक है हो सकता है उनको लाइफ से ना जादा इंट्रेस्टेड नहीं पील करने हैं ठीक है बोर्डम से बोर्डम हो रहे हैं मतलब काफी जादा बो हो रहे हैं अपने लाइफ से कोई भी चीज में अच्छी तरीके से यह पर्सन फोकस नहीं कर पाते हैं ठीक है कुछ भी काम करते हैं से फोकस नहीं कर पाते हैं कुछ भी काम शुरू करते हैं उसमें थोड़े दिनों में आपके पर्सन को डिसिंटरेस्ट आ जाता है और ऐस जादा उस वज़े से problems feel करें, कुछ financial losses भी हो सकता इस person को हुई है और ये सब इसले हुई है क्योंकि इन्होंने आपका intentionally कभी दिल दुखाया था उस वज़े से ये person इस stage में है कि आज ये person खुद four of cups के stage में है moon in cancer, ठीक है emotional up-down में चल रहे है आपके person, यहाँ पर भी Jupiter in Capricorn है ठीक है Capricorn उपर से फिर से Saturn की राशी है ठीक है, शनी की राशी है तो definitely इस person को money से related कुछ problems आ रही है तो group two ये थी आपके reading, अब last group के तरफ चलता है group three, देखते हैं आपके person को क्या कर्मा मिला आपको hurt करने का यहाँ पर है world और यहाँ पर है moon ठीक है तो यह थोड़ी different energy आपकी आई है ठीक है, इस person को क्या कर्म मिला है यह person हमेशा success इनको मिलती है पर आते success मिलते मिलते यह person को success पूरी तरीके से नहीं मिलती है, रुख जाती है कुछ ना कुछ उसमे problems आ जाती है, किसी ना किसी प्रकार से दूसरों का interference हो जाता है, या इस person के दिमाग में एक uncertain सा fear है, ठीक है, हो सकता है यह जो person है, इनकी physical health भी थोड़ी इसकी down है, या mentally यह person बहुत जादा stress हो सकते हैं, तीनों इक रूप से mental stress नजर आ रहा है ठीक है, तो यह जो person है हो सकते हैं, इनको बहुत जादा traveling भी करना पड़ता है, बेवज़े के traveling करते हैं, जहाँ जादा पैसे खर्च होते हैं, पर कोई भी इसमें fruitful चीज़े नहीं निकलती है ठीक है, और हमेशा ऐसा लगता है कि यह जो person है एक एक अंदेखे डर से सहमें हुए रहते हैं, ठीक है बहुत जादा यह person हो सकता है, पहले इतने जादा emotional चीज़ों को लेके नहीं थे, पर अब यह person हर चीज़ को उनको लगता है, कहीं है, इनसे खोना जाए तो इस तरीके की आपके person की, तो इस तरह की feelings आपके person के दिल में आती है बतलब बेवज़ा का डर, ऐसा लग जाए है, जैसे की दुनिया भी खतम हो जाएगी, इस तरीके से आपके person फील करते हैं ठीक है, जैसे कोरोना आया था, जैसे उस फक्द जैसे लोग फील कर रहे थे, उसी दहशत में आपके person रहते हैं, ऐसा मुझे नजर आ रहा है कि कै तो यह थी group 3 की reading, वोग आपके साथ resonate हुई होगी, so thanks for watching, thank you